नमस्कार दोस्तों, मैं Damodar Sharma Amrit Kripa YouTube channel पर आपका स्वागत है। जनवरी 2023 के current affairs में आगे की क्लास कंटिन्यू कर रहे हैं, शुरू कर रहे हैं आगे। आपका बिना समय गवाए क्लास को शुरू करते हैं दोस्तों, ध्यान से देखना, साथ साथ में लिखते जाना इसको। ओके, शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं। संगीत नाट्य अकादमी, देखिए दोस्तों, संगीत नाट्य अकादमी नई दिल्ली द्वारा उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार के लिए चयनित लोक कलाकारों में 2021 का खिताब किसे दिया गया? यदि आपको यूं पूछे कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार दो हज़ार जो इक्कीस बाईस का जो संगीत नाट्य अकादमी नई दिल्ली ने दिया, वो किस कलाकार को दिया? यासीन खान को दिया है। याद रखना दोस्तों, किसको दिया गया? यासीन खान को उस्ताद बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार 2021 दिया। किसने दिया? ये संगीत नाट्य अकादमी नई दिल्ली के द्वारा दिया है। साथ साथ में आप नोट करते जाना, लिखते जाना, इससे आपको ज्यादा याद रह जाएगा। करंट जी किसी प्रकार का है, इसको लिखने से आपको ज्यादा याद होगा। ओके, तो संगीत नाट्य अकादमी नई दिल्ली के द्वारा उस्ताद बिस्मिल्लाह खान पुरस्कार किसे दिया गया? यासीन खान को दिया गया। ओके, आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है, dynamic ground resource assessment of India assessment of India report 2022 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक भूजल का दोहन किस किन जिलों ने किया है? बहुत तगड़ा प्रश्न है दोस्तों, कई बार आपको ये प्रश्न पूछेगा। याद रखना कि जो डायनेमिक ग्राउंड रिसोर्स जो असेसमेंट ऑफ रिपोर्ट आई है 2022 की, इस रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान का एक तो जिला है जैसलमेर, एक तो जिला जैसलमेर और एक है जिला जोधपुर। इन दोनों जिलों ने सर्वाधिक दोहन किया है। किसका? भूजल का सर्वाधिक दोहन किया जैसलमेर और जोधपुर ने किया है दोस्तों। आप याद क्या रखना कि 2022 की रिपोर्ट में राजस्थान में किन जिलों ने सर्वाधिक दोहन किया जब भूजल का? जैसलमेर और जोधपुर जिलों ने किया है। यदि आपको यूं पूछ ले कि राजस्थान में सर्वाधिक भूजल किन जिलों में है, तो याद रखना बांसवाड़ा, श्री गंगानगर जिले एक नंबर पे, मतलब सबसे अच्छा भूजल की जो सबसे अच्छी भूजल की स्थिति है वो राजस्थान के किन जिलों में? बांसवाड़ा और श्रीगंगानगर जिले में है। और बांसवाड़ा को तो जल संरक्षण के क्षेत्र में भारत का दूसरा जिला घोषित हुआ था, इसको पुरस्कार भी मिल चुका है बांसवाड़ा जिले को। तो याद रखना, सबसे अच्छा भूजल तो बांसवाड़ा और गंगानगर में, और सबसे ज्यादा दोहन किया किस जिलों ने? जैसलमेर और जोधपुर ने 2022 की रिपोर्ट के अनुसार दोहन किया भूजल का। राजस्थान के ऐसे बताते हैं कि दो सौ उनचास, दो सौ पचानवे ब्लॉक हैं पानी के, उसमें से कुछ एक सौ पिचासी ब्लॉक से भी ज्यादा ब्लॉक है वो डार्क जोन की श्रेणी में आते हैं। मतलब राजस्थान में भूजल की गंभीर स्थिति है कि ये भूजल है राजस्थान का लगभग जिलों का समाप्त होता जा रहा है धीरे धीरे। जो डार्क जोन में नहीं है उनका समाप्त हो रहा है, पाँच चार साल में, दस साल में वो डार्क जोन की श्रेणी में आने वाले हैं। तो आप याद रखना, याद क्या रखना, सबसे अच्छा भूजल किन जिलों में है? बांसवाड़ा, गंगानगर, हनुमानगढ़ जिलों में है। और सबसे दोहन किस जिलों ने किया? जैसलमेर और जोधपुर ने सर्वाधिक भूजल का दोहन किया है। ओके, याद रह जाएगी बात। आगे चलते हैं, या आप साथ साथ में स्क्रीनशॉट भी लेते जाना, इनको लिखते जाना, वो उस आपको ज्यादा याद रह जाएगी बात। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में मोलेला गांव। ये मोलेला गांव है कहां पर? आप सब जानते हो, ये राजसमंद में पड़ता है। ये टेराकोटा के लिए प्रसिद्ध है। टेराकोटा के लिए, टेराकोट के लिए जो प्रसिद्ध जगह है ना, ये कौन सा गांव है? मोलेला गांव है। और मोलेला गांव राजसमंद में पड़ता है, जहां के 2012 में पद्मश्री विजेता मोहनलाल कुम्हार थे। ये टेराकोटा के लिए, मिट्टी के ही कलाकारी के लिए प्रसिद्ध हैं। और ये मोहनलाल कुम्हार मिट्टी की चीजों की कलाकारी के लिए मोहनलाल कुम्हार प्रसिद्ध थे। और जिनको 2021 में कितने रुपए का डाक टिकट जारी किया, या मतलब प्रश्न क्या बोल रहा है कि मोलेला गांव राजसमंद के मोहनलाल कुम्हार हैं जो पद्मश्री विजेता हैं 2012 के, जिन पर कितने रुपए का डाक टिकट जारी किया गया है? पांच रुपए का डाक टिकट जारी किया। कितने रुपए का डाक टिकट जारी किया है? पांच रुपए का। यदि आपको ऐसा प्रश्न पूछ ले कि राजस्थान की पहली इमारत जिस पर डाक टिकट जारी हुआ था, यदि आपको याद होगा तो राजस्थान की पहली इमारत कौन सी है उसके बारे में पता होगा। सीईटी की परीक्षा में आया था ये प्रश्न। डाक टिकट सबसे पहले ये विजय स्तंभ पर जारी हुआ था। कौन से स्तंभ पर जारी हुआ था? विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़, भरतपुर वाला नहीं, चित्तौड़ वाले की बात कर रहा हूं, जो महाराणा कुंभा ने बनाया था। सारंगपुर युद्ध की याद में महाराणा कुंभा ने ये विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। 1438 के अंतर्गत विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। तो याद रख लेना, विजय स्तंभ जिसको कीर्ति स्तंभ भी बोलते हैं, जिसका निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था और वो सारंगपुर युद्ध की याद में करवाया था, जिस पर सबसे पहले डाक टिकट जारी हुई थी। कब जारी हुई थी? उन्नीस उनचास में जारी हुई थी। याद रख लेना, ये सीटी में पूछा था कि विजय स्तंभ पर डाक टिकट कब जारी हुई थी। उन्नीस सौ उनचास में पहली इमारत जिस पर डाक टिकट जारी की गई विजय स्तंभ पर उन्नीस सौ उनचास में जारी की गई। और अभी जो 2012 के विजेता मोहनलाल कुम्हार थे, जिन पर 2021 में कितने रुपए का डाक टिकट जारी किया गया? पांच रुपए का डाक टिकट जारी किया गया है। आप न्यूज़पेपर साथ में पढ़ा करो। अभी आज ही अखबार में आई थी कि पन्ना धाय का जो पेनोरमा बनाया जा रहा पाडोली गांव के अंतर्गत, उसका पैतृक गांव है, अमराजी भगत का पेनोरमा है या केसरी सिंह बारहठ का पेनोरमा है, उसके लिए राज्य सरकार मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पैसे अनुदान किए हैं कि इन इन पैसों से इनका पेनोरमा बनाया जाए। तो ये आने वाली परीक्षा में पूछ सकता है कि अमराजी भगत का पेनोरमा किस जिले में बनाया जा रहा है। आप कमेंट में जरूर बताना अमराजी भगत का पेनोरमा किस जिले में बनाया जाएगा। ओके, और ये भी याद रखना, डाक टिकट की बात याद रखना, दोनों बात याद रखना। मोहनलाल कुम्हार पर तो पांच रुपए का डाक टिकट है और सबसे पहली इमारत जिस पर डाक टिकट जारी हुआ था विजय स्तंभ था, जिस पर उन्नीस सौ उनचास में डाक टिकट जारी हुआ था। बहुत सारी चीजें राजस्थान के दुर्गों पर भी डाक टिकट जारी है, ए, मतलब बहुत बड़ा चैप्टर है ये डाक टिकट का, पूरी की बात करेंगे तो। ओके, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, म्हारे स्वस्थ गांव म्हारी ढाणी योजना कार्यक्रम किस जिले में शुरू किया गया? म्हारे स्वस्थ गांव म्हारी ढाणी योजना कार्यक्रम है वो आम लोगों से जुड़ने के लिए राज्य सरकार के जिला प्रशासन के द्वारा है, वो नागौर जिला प्रशासन के द्वारा शुरू किया गया। यदि आपको पूछे कि ये कार्यक्रम किस जिला प्रशासन ने शुरू किया, नागौर जिला प्रशासन ने शुरू किया। कल मैंने बताया था आपको नागौर जिले का एक और कार्यक्रम है प्रकाश, प्रकाश अभियान भी किस जिले का है? ये भी नागौर जिला प्रशासन के द्वारा शुरू किया गया था। और ये भी याद रखना, हमारे स्वस्थ गांव हमारी ढाणी योजना कार्यक्रम भी किस जिले ने शुरू किया है? नागौर जिले ने शुरू किया। और यदि आपको पूछे कि प्रकाश अभियान किस जिले में शुरू किया गया, तो भी नागौर जिले में शुरू किया गया है। याद रह जाएगी बात आपको। आगे चलते हैं। राजस्थान सरकार के सहयोग से आईआईएम उदयपुर किस जिले में एक्सपेरिमेंट लैब स्थापित करेगी? बहुत तकड़ा प्रश्न है। यदि पूछ पूछ सकता है एग्जामिनर कि आईआईएम उदयपुर है वो राज्य सरकार के सहयोग से एक्सपेरिमेंट लैब स्थापित करेगी, और वो कहां स्थापित करेगी? जयपुर में स्थापित करेगी। देखो यदि आपको दो प्रश्न पूछेगा आईआईएम कहां पर है, आईआईएम उदयपुर में है। यदि आपको पूछे कि आईआईटी कहां पर है, आईआईटी जोधपुर में है।
दोनों प्रश्न याद हो जाएंगे। यदि आपको पूछे कि आईआईएम कहां पर है, उदयपुर में। आईआईटी कहां पर है, जोधपुर में है। दोस्तों ये एक्सपेरिमेंट लैब क्या है कि ये आईआईएम उदयपुर राज्य सरकार के सहयोग से इस प्रकार की लैब स्थापित कर रही है कि जो राज्य सरकार की योजनाएं हैं उस योजनाओं को पहले से ही जनता पर अप्लाई करके देखेगी जनता इससे कितनी खुश है या नाराज है, जनता को किस प्रकार की योजनाओं की जरूरत है, आवश्यकता है, किस प्रकार के कार्यक्रम की आवश्यकता है, और वो एक्सपेरिमेंट लैब स्थापित कर रही है, जयपुर में स्थापित कर रही है। उसके लिए जन कल्याणकारी योजनाओं को जनता से सीधा जुड़ाव करने के लिए, जनता को किस जन कल्याणकारी योजना की आवश्यकता है उसका पता लगाने के लिए एक्सपेरिमेंट लैब की स्थापना कर रहा है आईआईएम उदयपुर कर रहा है, और आईआईटी जोधपुर के साथ भी इस योजना में मिला हुआ है। आईआईटी जोधपुर भी इसका सहयोग कर रही है। बात समझ में आएगी आपको इतनी सारी। तो आए याद रखना, एक्सपेरिमेंट लैब है वो जयपुर में स्थापित कर रहा है, वो आईआईएम उदयपुर कर रहा है, राज्य सरकार के सहयोग से कर रहा है, योजनाओं को लागू करने के लिए कर रहा है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चूरू के सुजानगढ़ जिले की हरितिमा ढाणी चर्चा में है, क्यों आई हरितिमा ढाणी? बहुत तगड़ा प्रश्न है, बहुत तगड़ा प्रश्न है। सुजानगढ़ जिले की हरितिमा ढाणी है वो डेजर्ट पार्क के निर्माण के लिए प्रसिद्ध है, चर्चा में आई है। कौन सा पार्क है? डेजर्ट पार्क के निर्माण के लिए, डेजर्ट पार्क के लिए आई है। याद यूं समझना दोस्तों, डेजर्ट पार्क का मतलब है आज से 20 साल पहले लोग गांव में किस प्रकार से रहते थे उसी प्रकार का एक पार्क बनाया है, झोंपड़े वगैरह जिसमें है, सब प्रकार की व्यवस्था, गांव वाली फीलिंग आती है, क्योंकि आज सब लोग गांव से शहरों की तरफ पलायन कर रहे हैं। हर एक युवा गांव से शहर की ओर जाना चाहता है, क्योंकि गांव में इतना रोजगार नहीं बचा, शहरों में रोजगार की तरफ बढ़ रहे हैं, पढ़ाई के लिए बढ़ रहे हैं। इसलिए हरितिमा ढाणी में महिलाओं के द्वारा ये शुरू किया गया था। हरितिमा ढाणी की सरपंच भी महिला ही है और वहाँ पर डेजर्ट पार्क बनाया गया वहाँ की महिलाओं के द्वारा। तो याद रखना, डेजर्ट पार्क के लिए सुजानगढ़ की हरितिमा ढाणी प्रसिद्ध चर्चा में आई थी। और सुजानगढ़ वैसे भी चर्चा में आया था क्योंकि इसको जिला नहीं बनाया, तो सुजानगढ़ ने आंदोलन कर रखा है कि सुजानगढ़ को भी क्या बनाओ, जिला बनाओ, क्योंकि राजस्थान में कितने जिले बनाए गए हैं, अभी घोषणा हुई है उन्नीस जिले तीन संभाग की घोषणा हुई है, तो आप याद रखना। और इसमें सुजानगढ़ चूरू जिले का है जो जिला मुख्यालय से दूर है, इसलिए सुजानगढ़ को जिला बनाने की कवायद की गई थी। अभी वह आंदोलन चल रहा है, लेकिन इसको जिला नहीं बनाया। और वहाँ की हरितिमा ढाणी इसलिए आई, डेजर्ट पार्क के लिए ये हरितिमा ढाणी चर्चा में आई थी। ओके, सुजानगढ़ की जब बात आए तो आप याद रखना, सुजानगढ़ में ताल छापर, कौन सा ताल छापर कृष्ण मृग अभ्यारण्य है।
ये एशिया का सबसे बड़ा कृष्ण मृग अभ्यारण्य। बार बार ये एकदम इजी सा प्रश्न है, आपको पूछ ले कि ताल छापर अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है, ये काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है। यहां पर बताया जाता है ताल छापर ये गुरु द्रोणाचार्य की कर्मस्थली रही है। यदि आपको पूछे कि ये किसकी कर्मस्थली थी, गुरु द्रोणाचार्य की ये कर्मस्थली रही है ताल छापर। इसका पहले पुराना नाम था द्रोणापुरी नाम था, तो ये द्रोणाचार्य की, पांडवों के गुरु द्रोणाचार्य की कर्मस्थली रही है। जब पांडवों को अज्ञातवास दिया गया था उस समय पांडव यहाँ पर रहे थे। और इसी सुजानगढ़ की बात आए तो सुजानगढ़ का कन्हैयालाल, कन्हैयालाल सेठिया यहीं के थे। कन्हैयालाल सेठिया जिन्होंने धरती दोहरारी, पाथल पिथल, मिज्जर, लीलटास आदि अनेक सारी कविताओं की रचना की थी। धरती दोहरारी आपने सुना पढ़ा होगा तीसरी चौथी क्लास में, या तो धरती दोहरारी या तो सुरगा न शरमावे, ई पर देव रमण न आवे, आ धरती दोहरारी। वो कन्हैयालाल सेठिया ने लिखी थी। पाथल और पित्थल दो पात्र थे, पाथल पृथ्वीराज राठौड़, पित्थल महाराणा प्रताप को बोला था। और उसकी भी रचना किसने की थी? कन्हैयालाल सेठिया ने की थी, जो सुजानगढ़ चूरू के निवासी हैं। और वहां की हरितिमा ढाणी इसलिए चर्चा में आई, डेजर्ट पार्क के निर्माण की चर्चा में आई है। याद रहेगी बात आपको। आगे चलते हैं इसके आगे और देखिए दोस्तों, आगे की बात करते हैं। उनतीसवां Mathuradas Mathur award senior category में किसा दिया गया? बहुत तकड़ा प्रश्न है, इसको बार बार पूछेगा एग्जामिनर। पहले तो याद रखना मथुरादास माथुर अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये अवार्ड क्रिकेट के क्षेत्र में दिया जाता है। कौन से खेल में दिया जाता है? क्रिकेट के क्षेत्र में ये मथुरादास माथुर अवार्ड दिया जाता है। पहली बात तो यही पूछ लेगा, मथुरादास माथुर अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? क्रिकेट के क्षेत्र में। और सीनियर वर्ग में किसे दिया गया? अनिकेत चौधरी को दिया गया। किसे दिया गया? अनिकेत चौधरी को दिया गया था। यदि आपको जूनियर वर्ग में भी है ये याद रखना दोस्तों, जूनियर वर्ग में भी है, सीनियर वर्ग में भी है। मथुरादास माथुर अवार्ड सीनियर वर्ग में अनिकेत चौधरी को दिया गया। ये सेकंड ग्रेड में पूछ लिया प्रश्न, दोबारा आपको बता रहा हूं, याद रखना। और Mathuradas Mathur award junior category में किसे दिया गया? अनिरुद्ध सिंह को दिया गया। क्रिकेट खिलाड़ी है अनिरुद्ध सिंह, जिसे दिया गया था। यदि आपको यहां पर कुछ एक खिलाड़ी की बात बताऊं, आपको साथ साथ में नोट करते जाना, लिखते जाना। यदि आपको पूछ ले कि गौरांशी शर्मा, गौरांशी शर्मा किस खेल से संबंधित हैं? तो आप क्या बताओगे? यहां पर ही आपको बात पूछ लूं कि गौरांशी शर्मा बैडमिंटन से संबंधित है, किस खेल से संबंधित है? कोटा की है गौरांशी शर्मा और बैडमिंटन की खिलाड़ी है। आपको सीधा सीधा प्रश्न पूछ लेगा कि गौरांशी शर्मा किस खेल से संबंधित है। यदि आपको यहां पर एक प्रश्न पूछ लूं, अभिनव शर्मा किस खेल से संबंधित है? अभिनव शर्मा, अभिनव शर्मा भी बैडमिंटन से ही है। अभिनव शर्मा भी बैडमिंटन का खिलाड़ी है, गौरांशी शर्मा भी बैडमिंटन की खिलाड़ी है। यदि आपको ऐसा पूछ लूं वेदिका शर्मा किससे संबंधित है? वेदिका शर्मा फुटबॉल से संबंधित है। ये साथ साथ में आप नोट करते जाना, ऐसा ही प्रश्न पूछेगा, खिलाड़ी का नाम खेल से संबंधित पूछेगा तो आप बता देना किससे संबंधित है। यदि आपको ऐसा पूछ लूं कविता सियाग, बहुत तगड़ा प्रश्न है, इसको तो कई बार पूछ लिया। कविता सियाग बीकानेर की है कविता सियाग, और साइकिलिंग की खिलाड़ी है, साइकिलिंग से संबंधित है। कविता सियाग कहाँ की है? बीकानेर की है, तो इसको याद रखना, कविता सियाग साइकिलिंग से संबंधित है। और यदि आपको ऐसा पूछ ले कि शंकर सिंह भाटी, शंकर सिंह भाटी किस खेल से संबंधित हैं? यदि आपको ऐसे पूछ ले कि रमेश गोदारा किससे संबंधित हैं, किस खेल से संबंधित है रमेश गोदारा, या शंकर सिंह भाटी के बारे में पूछे या रविदत्त पाल के बारे में पूछे, तो ये सब किससे संबंधित आएंगे? शंकर सिंह भाटी, और ये हैंडबॉल से संबंधित है। ये तगड़ा प्रश्न बन रहा है दोस्तों, इसको बार-बार पूछ भी सकता है। ये किस खेल से संबंधित है? शंकर सिंह भाटी, रमेश गोदारा हैंडबॉल से संबंधित है, हैंडबॉल के खिलाड़ी हैं। इसके बारे में पूछे तो आप बता देना। ये, ये जो खिलाड़ी है ना, ये तीनों खिलाड़ी, ये तीनों खिलाड़ी गौरांशी शर्मा, अभिनव शर्मा, वेदिका शर्मा, ये डेफ ओलंपिक, डेफ ओलंपिक खेल हुए थे ब्राजील में, और उस ब्राजील में इन्होंने पदक प्राप्त किया था। डेफ ओलंपिक खेल ब्राजील के ये विजेता हैं गौरांशी शर्मा, अभिनव शर्मा, वेदिका शर्मा। इनके बारे में पूछे तो बता देना। यदि आपको ऐसा पूछ ले एक खिलाड़ी और तकड़ी खिलाड़ी है सविता पूनिया के बारे में पूछे तो आप साथ साथ में लिखते जाना दोस्तों। सविता पूनिया का आप नहीं नाम नहीं जानते हैं तो कुछ नहीं जानते हैं। ये हॉकी की खिलाड़ी है, भारतीय हॉकी टीम की कप्तान है सविता पूनिया, हनुमानगढ़ जिले की है और ये हॉकी की खिलाड़ी है राजस्थान के।
तो इसके बारे में पूछे तो बता देना, बहुत सारा प्रश्न है। यदि आपको और पूछ ले कि एक पूजा सिहाग है, पूजा सिहाग, पूजा सिहाग कुश्ती से संबंधित है। इन खिलाड़ियों के बारे में पूछे तो मैं एकदम आपको तकड़े तकड़े खिलाड़ी की बात कर रहा हूं, जो एग्जामिनर पूछ सकता है ना, उन खिलाड़ियों की मैं बात कर रहा हूं दोस्तों। इनके बारे में आप पुराने पेपर उठाना, उसमें से सारे प्रश्न पूछे हुए हैं, आगे भी आ सकते हैं क्योंकि चर्चा के खिलाड़ी हैं। किसी ने गोल्ड जीता है, किसी ने कांस्य जीता है, ये नॉर्मल खिलाड़ी नहीं है। इनके बारे में पूछे तो बता देना। गौरांशी शर्मा, अभिनव शर्मा बैडमिंटन से हैं। वेदिका शर्मा, यदि वेदिका शर्मा के बारे में बात करें तो ये फुटबॉल की खिलाड़ी है। यदि कविता सियाग, ये साइकिलिंग की खिलाड़ी है। और यदि आपको ऐसा पूछ ले कि ये शंकर सिंह भाटी, रमेश गोदारा, ये हैंडबॉल से संबंधित है। यदि सविता पूनिया की बात करें तो ये हॉकी से संबंधित है। पूजा सियाग की बात करें तो ये कुश्ती से संबंधित है। मतलब ये खिलाड़ी हैं। और अनिरुद्ध सिंह, ये मथुरा दास माथुर अवार्ड मिला था जूनियर कैटेगरी में, और अनिकेत चौधरी को Mathura Das Mathur award senior category में मिला था। बात याद रहेगी आपको। आगे चलूं, ओके, साथ साथ में लिखते जाना दोस्तों। आगे का प्रश्न है, ऑप्टिकल, ऑप्टिकल करेक्टर रीडर से बिजली बिल बनाने हेतु अजमेर डिस्कॉम के मॉडल को, बहुत तगड़ा प्रश्न है, संपूर्ण राजस्थान में लागू किया गया, किया जाएगा। इसकी शुरुआत कहां से हुई है? ये मदार सब डिस्कॉम है, अजमेर डिस्कॉम में पड़ता है मदार सब डिस्कॉम, वहां से ये लागू किया गया है। तो यदि आपको पूछ ले कि यहां से एक प्रश्न पूछ लिया, पूछ लिया कि मांडल गांव है, मांडल पड़ता है भीलवाड़ा में, कहां पर है? भीलवाड़ा में। ये भूमिगत बिजली के तार बिछाने के लिए प्रसिद्ध है। भूमिगत बिजली तार बिछाने के लिए ये मांडल गांव भीलवाड़ा का प्रसिद्ध है। यदि बिजली से संबंधित कोई प्रश्न आएगा तो यदि याद रखना, पानी के मीटर बनाने के जो, अ, संयंत्र लगे वो भी जयपुर में ही है। मतलब मीटर बनाने के जो संयंत्र आए ना, नाम पूछता है geography का उद्योग टॉपिक में ऐसा नाम आएगा कि निम्न में से असंगत को छांटिए, असंगत मिलान कीजिए। मीटर बनाने के संयंत्र राजस्थान के जयपुर जिले में ही है। तो और याद रखना, और अजमेर डिस्कॉम है, आपको डिस्कॉम के बारे में पूछे तो बता देना, तीन डिस्कॉम है। यदि अजमेर डिस्कॉम की बात करें, अभी तक अजमेर डिस्कॉम में ग्यारह जिले आते हैं। एक बार पूछ लिया था अजमेर डिस्कॉम में कितने जिले आते हैं, आप बता देना अजमेर डिस्कॉम में राजस्थान के कितने जिले आते हैं, ग्यारह जिले आते हैं। जैसे सीकर जिला किस में आता है, अजमेर डिस्कॉम में आता है। लेकिन चूरू जिला किस में आता है, जोधपुर डिस्कॉम में आता है। यदि आपको बात करें कि जयपुर डिस्कॉम में कितने जिले आते हैं तो बता देना जयपुर जिले डिस्कॉम में 12 जिले आते हैं और जोधपुर डिस्कॉम में कितने जिले आते हैं? 10 जिले आते हैं। तो 33 जिलों की बात की है कि अजमेर डिस्कॉम में तो 11 जिले हैं, जयपुर डिस्कॉम में 12 जिले हैं और जोधपुर डिस्कॉम में 10 जिले। अभी तक 33 की बात कर रही है, जब उन्नीस जिले क्रियान्वित होंगे उसके बाद की ओर बात करेंगे, लगभग पाँच चार महीने लगेंगे इसको तो उन्नीस जिलों के क्रियान्वित होने में। तो अभी तक आपको यही प्रश्न पूछे जाएंगे, नए वाले नहीं पूछे जाएंगे, कंफ्यूज मत होना। नए वालों में अभी तक नहीं बनेंगे, कम से कम भी छह महीने लग जाएंगे, इतने में चुनाव आ जाएंगे, उसके आगे की बात चुनाव की नई सरकार बनेगी उसके बाद क्रियान्वित होंगे वो। समझ रहे बात को? तो आप कंफ्यूज मत होना, आपको पुरानी बात ही पूछी जाएगी, नई वाली बात नहीं पूछी जाएगी अभी तक। इस साल में 2023 में जो एग्जाम लगेगी उसमें इतना ही पूछा जाएगा कि कितने जिले बनाए हैं, कहां से को करंट वाली बात पूछेगा। तो आगे अपन पूरा वीडियो बनाएंगे उसके बारे में कि कौन सा जिला कहां से अलग करा है, जैसे केकड़ी कहां से बना है, अजमेर से बना, सांचौर कहां से बना है, या बालोतरा कहां से बना है। अलग अलग जिलों की अपन बात करेंगे, उन्नीस की उन्नीस की कौन सा तीन संभाग कौन कौन से बने, सीकर है, बांसवाड़ा है, पाली है, उनकी चर्चा करेंगे। खूब सारी विशेषता है, आपको सारी बात समझा दें, लेकिन आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना। पुरानी बातें पूछी जाएगी, नई वाली बात नहीं पूछी जाएगी आपको एक बार छह महीने तक। उसके बाद चुनाव आ जाएंगे, दिसंबर में चुनाव है, चुनाव के बाद नई सरकार आएगी, उसके बाद अपन इसकी चर्चा करेंगे खूब सारी विशेषताओं की। तो आप इतनी सारी विशेषता याद रखना कि ये ऑप्टिकल करेक्टर से बिजली बिल बनाने के लिए अजमेर डिस्कॉम का एक मॉडल है जो संपूर्ण राजस्थान में लागू किया है, और वो कहां से शुरू किया, मदार सब डिस्कॉम से शुरू किया है। और यदि आप यहां से एक और प्रश्न पूछ लें कि मांडल भीलवाड़ा है जो भूमिगत बिजली तार बिछाने के लिए प्रसिद्ध है पूरे गांव के अंदर। अजमेर डिस्कॉम में जिले कितने आते हैं? ग्यारह जिले अजमेर डिस्कॉम में आते हैं। आगे चलें, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि सड़सठवीं राज्य स्तरीय सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप बीकानेर में पुरुष व महिला दोनों वर्गों का खिताब किसने जीता है? बहुत तकड़ा प्रश्न है दोस्तों, बहुत तकड़ा प्रश्न है। ये खिताब जयपुर ने जीता है। किसने जीता है? जयपुर ने इस खिताब जीता है। सड़सठवीं राज्य स्तरीय जो वॉलीबॉल चैंपियनशिप है इसमें पुरुष और महिला दोनों का खिताब बना वो जयपुर ने जीता है। सीधा सा है, आप याद रख लेना। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस रेलवे स्टेशन को ईट राइट स्टेशन घोषित किया है? बहुत तगड़ा प्रश्न है दोस्तों, ये प्रश्न कभी पुराने नहीं होने वाले हैं, ये आने, आने वाले एग्जाम में आ जाएंगे, दोबारा देख लेना। ये जयपुर रेलवे स्टेशन को ईट राइट स्टेशन घोषित किया है, किसने? एफसीसीआई ने किया है, फूड सेफ्टी ने ही इसको घोषित किया है। राजस्थान के सैंतीस स्कूलों को भी, कितने स्कूलों को? सैंतीस स्कूलों को ईट राइट घोषित किया है। जैसे जयपुर स्टेशन को ईट राइट स्टेशन घोषित किया, उसी प्रकार राजस्थान के सैंतीस स्कूलों को ईट राइट स्कूल घोषित किया है, एफसीसीआई ने घोषित किया है। तो इसके बारे में बात करें तो आप बता देना एफसीसीआई है और जिन्होंने एफएससीसीआई है इन्होंने घोषित किया है, फूड सेफ्टी ने घोषित किया है। ओके, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न, राजस्थान के किस पूर्व खिलाड़ी को Rajiv Gandhi life time award दिया गया है? ये फर्स्ट ग्रेड में पूछा था, सेकंड ग्रेड में भी पूछा था दिसंबर के एग्जाम में, और दोबारा भी पूछ सकता है कि राजस्थान के किस पूर्व खिलाड़ी को Rajiv Gandhi life time award दिया गया। ये गगन खोड़ा को दिया गया। किसे दिया गया था? गगन खोड़ा को Rajiv Gandhi life time award दिया गया है। दोस्तों याद रखना, गगन खोड़ा से लाइफ टाइम अवार्ड दिया गया। ये गगन खोड़ा किससे संबंधित है? ये क्रिकेट से संबंधित है। अब की बार ये पूछ लेगा गगन खोड़ा किस खेल से संबंधित है, तो ये क्रिकेट से संबंधित है। जैसे रीट में पूछा था अर्जुन लाल जाट किस खेल से संबंधित है, ऐसा पूछ लिया था, नौकायन से था। और वैसे ही ये पूछ लेगा गगन खोड़ा किस खेल से संबंधित है, गगन खोड़ा क्रिकेट से संबंधित है। समझ रहे हैं बात को? आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस दुर्गों, किन दुर्गों को best destination in India silver outlook traveller award 2022 दिया गया? बहुत तकड़ा प्रश्न है, बहुत तकड़ा प्रश्न है ये कि best destination in India silver outlook traveller award 2022 किन दुर्गों को दिया गया? कुंभलगढ़ दुर्ग को दिया गया और चित्तौड़गढ़ दुर्ग को दिया गया। कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में आप याद रखना, कुंभलगढ़ के बारे में यदि आप बात करोगे, जो करोगे ना, वो सारी की सारी कम ही बात रह जाएगी। कुंभलगढ़ मेवाड़ के राजाओं की शरणस्थली थी, ठीक नहीं थी। कुंभलगढ़ के बारे में अबुल फजल ने लिखा था कि इस दुर्ग को नीचे से ऊपर तक देखने पर सिर पर रखी पगड़ी गिर जाती है। कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में लिखा था। इसका ऊंचा दुर्ग कटारगढ़, जिसे मेवाड़ की तीसरी आंख कहा जाता है। कुंभलगढ़ में महाराणा कुंभा ने अपना शासन किया था और कुंभलगढ़ के कटारगढ़ में महाराणा प्रताप का 9 मई 1540 को बादल महल में जन्म हुआ था। बहुत सारी विशेषताएं हैं। कुंभलगढ़ दुर्ग में ही महाराणा प्रताप का विधिवत रूप से राज्याभिषेक हुआ था, मालदेव राठौड़ की उपस्थिति में हुआ था। बहुत सारी बातें कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में। यहाँ पर कुंभलगढ़ दुर्ग में पृथ्वीराज सिसोदिया की छतरी है, झाला रानी का महल है, खूब सारी विशेषता कुंभलगढ़ दुर्ग के अंतर्गत।
और चित्तौड़गढ़ के बारे में बात करोगे तो वो भी कम है, गढ़ गढ़ तो चित्तौड़, बाकी सब गढ़े या। राजस्थान का गौरव चित्तौड़गढ़ को कहा जाता है। और चित्तौड़गढ़ में ये तीन साकों के लिए प्रसिद्ध है। पहला साका 1303 में हुआ था, रानी पद्मिनी ने जोहर किया था और अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। रतन सिंह ये रावल शाखा का अंतिम शासक था और जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में शहीद हो गया था, वीरगति को प्राप्त कर गया था। गोरा और बादल उसके दो सेनापति थे, रतन सिंह जो रावल शाखा का अंतिम शासक था। फिर राणा सांगा की मृत्यु के बाद में 1534-35 में रानी कर्मावती ने जोहर किया था चित्तौड़गढ़ दुर्ग में, बहादुर शाह ने आक्रमण किया था। उसके बाद पंद्रह में अकबर ने आक्रमण किया था और फत्ता सिसोदिया की पत्नी फूलम कंवर ने जोहर किया था। तो ये राजस्थान के चित्तौड़गढ़ दुर्ग तीन साकों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ मीराबाई का, मीराबाई की छतरी है, मीराबाई के गुरु संत रैदास की छतरी है, हनुमान पोल भैरव पोल के बीच में फत्ता सिसोदिया जयमल की छतरी है। जयमल को कंधों पर रख करके फत्ता सिसोदिया ने अकबर के साथ भैरव पोल हनुमान पोल के बीच में लड़ाई लड़ी थी अकबर के साथ में। उसको चार हाथों वाले देवता कहा जाता है, जयमल राठौड़ को कहा जाता है। बहुत सारी बातें हैं दोस्तों, बहुत सारी बातें हैं। चित्तौड़गढ़ के बारे में भी बहुत सारी बातें हैं। इन दोनों दुर्गों को, ये चित्तौड़गढ़ राजस्थान का लिविंग फोर्ट दुर्ग है और इनको best destination in India silver outlook award दिया गया, कुंभलगढ़ और चित्तौड़गढ़ दुर्ग को दिया गया। क्या रह जाएगी बातें, बहुत सारी बातें हैं, आगे चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न है कि चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर राजस्थान के कितने व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया? ये बहुत तगड़ा प्रश्न है, ये आने वाली एक साल में बार बार ये प्रश्न पूछा जाएगा दोस्तों। इनको तो रट लेना कि चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2023 में मनाया गया, 26 जनवरी को मनाया गया और उस गणतंत्र दिवस पर कितने व्यक्तियों को पद्मश्री दिया गया। देखिए दोस्तों, ये प्रश्न थोड़ा सा आपको कंफ्यूज करेगा। इस चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर राजस्थान के चार तो व्यक्ति थे, कितने व्यक्तियों को? चार व्यक्तियों को तीन पद्मश्री दिया गया। कितना पद्मश्री दिया गया? तीन पद्मश्री पुरस्कार दिया गया। कैसे दिया गया उसकी बात करते हैं। एक, एक पद्मश्री दिया गया हुसैन बंधुओं को दिया गया। दो भाई थे हुसैन बंधु, उन दोनों भाइयों को एक साथ दिया गया था, तो तीन पद्मश्री दिया गया, चार व्यक्तियों को दिया गया। तीन पद्मश्री में यदि आप बात करोगे कि वो दो भाई कौन कौन थे, एक का नाम था अहमद हुसैन, याद साथ साथ में लिखते जाना, ये नाम आएंगे एक साल पूरे आएंगे एग्जाम के अंतर्गत। एक तो अहमद हुसैन था और एक मोहम्मद हुसैन था।
मोहम्मद हुसैन, इन दोनों को पद्मश्री दिया गया। यदि आपने वीडियो देखा होगा पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पद्मश्री पुरस्कार दे रही थी, मतलब प्रधानमंत्री ने ऐसे 15-16 व्यक्तियों को पद्मश्री दिलवाया देश के, जो कोने-कोने से आज तक जो गुमनाम थे, और गुमनाम व्यक्तियों को निकाल के उनको पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया है। जो हीराबेन थी गुजरात वाली, उसको देखा होगा राष्ट्रपति के कंधों पे हाथ लगा के खड़ी थी, तो कितना वो अच्छा दृश्य था दोस्तों। उनका वीडियो देखना कभी दोबारा से पद्म पुरस्कार में राष्ट्रपति का और उनका, मतलब बहुत सारे ऐसे व्यक्ति थे जिनको गुमनाम व्यक्ति थे, जिन्होंने सामाजिक कार्यकर्ता थे, जिन्होंने कोई ने पर्यावरण के क्षेत्र में कार्य किया और उनको अब जाके पद्मश्री पुरस्कार या पद्म भूषण पद्म विभूषण पुरस्कार मिला है। समझ रहे बात को? उसमें राजस्थान के चार व्यक्ति थे और जिनको तीन पुरस्कार मिला। दो तो हुसैन बंधु थे, अहमद हुसैन और मोहम्मद हुसैन थे। अहमद हुसैन और मोहम्मद हुसैन ये जयपुर के थे, ये गजल गायक थे दोस्तों। यदि आपको ऐसा पूछ लेना इनको किस क्षेत्र में दिया गया, कला के क्षेत्र में दिया गया, गजल गायक थे ये कला के क्षेत्र में। जैसे राजस्थान के गंगानगर का जगजीत सिंह था ना गजल गायक, वैसे ही ये गजल गायक थे। कला के क्षेत्र में हुसैन बंधुओं को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया। एक है मूलचंद लोढ़ा, एक है मूलचंद लोढ़ा। मूलचंद लोढ़ा सामाजिक कार्यकर्ता है। लिखते जाना, एक प्रश्न आएगा पक्का, इसमें से नहीं आए तो आप मेरे पास आ जाना दोस्तों। मूलचंद लोढ़ा किस क्षेत्र में दिया गया? सामाजिक कार्यकर्ता के क्षेत्र में दिया गया मूलचंद लोढ़ा को। और ये डूंगरपुर के निवासी हैं। कहाँ के निवासी हैं? डूंगरपुर के। ये हुसैन बंधु तो जयपुर के निवासी हैं और ये मूलचंद लोढ़ा कहाँ का निवासी है? डूंगरपुर का निवासी है लोढ़ा। तो याद रखना, एक लक्ष्मण सिंह ये व्यक्ति है, लक्ष्मण सिंह ये भी सामाजिक कार्यकर्ता है, जयपुर का व्यक्ति है। याद रखना कहाँ का है, ये भी पूछ सकता है कहाँ के निवासी थे। ये जयपुर के कार्यकर्ता हैं, इनको याद रखना। और ये लक्ष्मण सिंह कहाँ का है? जयपुर का है। देख लो, ये तीन पद्मश्री हैं, चार व्यक्तियों को दिया है, अहमद हुसैन, मोहम्मद हुसैन, मूलचंद लोढ़ा और लक्ष्मण सिंह को। अभी 2023 में छब्बीस पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनको याद रखना, रट लेना हुसैन बंधुओं को, मूलचंद लोढ़ा को और इसको लक्ष्मण सिंह को। किस क्षेत्र में दिया गया, कहाँ के निवासी हैं, कौन सा पुरस्कार दिया, पद्मश्री दिया गया। अब की बार पद्म भूषण पद्म विभूषण नहीं मिला था दोस्तों, तो याद रख लेना इसके बारे में विशेषता, एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना और आगे इसकी खूब सारी बात करते हैं।
देखिए दोस्तों, यदि आप पुरानी बात करोगे, इसमें 2022 वाली बात करोगे कि 2022 का किसे दिया गया पद्म पुरस्कार, पद्म विभूषण पुरस्कार 2022 में। देखो यदि आपको ऐसा पूछे कि 2022 में पद्म पुरस्कार में कितने व्यक्तियों को दिया गया पद्म पुरस्कार, अगले अगले को कुछ नहीं लगता, अगला 2022 का भी पूछ सकता है, 2023 का भी पूछ सकता है। यदि 2022 का पूछ लेना तो ये राजस्थान के पांच व्यक्तियों को मिला था। कितने व्यक्तियों को मिला था 2022 में? पांच व्यक्तियों को मिला था। अब पांच में पद्म भूषण मिला था, पद्म भूषण दो व्यक्तियों को मिला था। एक तो देवेंद्र झाझड़िया, देवेंद्र झाझड़िया चूरू जिले का है, गागड़वास सब जानते हैं उसको। देवेंद्र झाझड़िया खेल के क्षेत्र में इसको पद्म विभूषण मिला था। इसको बार बार पूछ लिया, एक साल पूरी एग्जाम में इसको पूछा था। खेल में पद्म विभूषण प्राप्त करने वाला पेरा खिलाड़ी जिसको देवेंद्र झाझड़िया पद्म विभूषण प्राप्त है। और एक राजीव महर्षि, राजीव महर्षि ये केग अधिकारी था पहले, ये मुख्य सचिव भी रह चुका है। राजीव महर्षि राजस्थान का ये, इन दोनों को पद्म विभूषण पुरस्कार मिला था। और पद्म श्री की बात आई तो आप याद रखना पद्म श्री तीन व्यक्तियों को मिला था। कितनों को मिला था? तीन को मिला था। एक का नाम था अवनी लेखरा। इसके बारे में देख लेना दोस्तों, कितनी आपने एग्जाम दी है ना तो इसमें इसका जरूर नाम आया होगा। अवनी लेखरा पेरा खिलाड़ी है, जयपुर की है, निशानेबाज है और इसको पद्मश्री पुरस्कार मिला था अवनी लेखरा को। एक चंद्र प्रकाश त्रिवेदी को मिला था। इसको आप नहीं जानते हैं तो कुछ नहीं जानते। चंद्र प्रकाश त्रिवेदी को सिरोही जिले के हैं और ये हिंदी के रचयिता हैं। चंद्र प्रकाश द्विवेदी राजस्थान के सिरोही जिले के हैं। और एक था रामदयाल शर्मा। कौन सा दयाल था? रामदयाल शर्मा नौटंकी कलाकार थे, भरतपुर के थे। इन तीन को पद्मश्री मिला था, दो को पद्म भूषण मिला था 2022 में। 2023 मैंने बता दिया हुसैन बंधुओं को, अहमद हुसैन, मोहम्मद हुसैन को मिला था और एक लोडा जी को मिला था, एक लक्ष्मण सिंह को मिला है, पद्मश्री पुरस्कार मिला है। ये 2022 के हैं। यदि आप बात करोगे ना पद्म पुरस्कार में, सबसे बड़ा पुरस्कार भारत का है भारत रत्न पुरस्कार। भारत रत्न पुरस्कार के बाद पद्म पुरस्कार आते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, और पद्मश्री, ये बड़े बड़े पुरस्कार हैं। राज इंडिया के चार बड़े पुरस्कार हैं। सबसे बड़ा भारत रत्न है, उसके बाद पद्म विभूषण है, उसके बाद पद्म भूषण है, उसके बाद पद्मश्री है। और याद रखना इसमें एक रुपया भी नहीं दिया जाता है, एक रुपया भी नहीं दिया जाता है। यदि आपको पूछ ले कि इन पुरस्कारों में कितने रुपए दिए जाते हैं, भारत रत्न में भी एक रुपया नहीं मिलता है, पद्म विभूषण में भी नहीं मिलता है, पद्मश्री में भी नहीं मिलता है, और पद्म भूषण, पद्मश्री, इनमें सारों में किसी में भी एक रुपया नहीं दिया जाता है। ये बड़े पुरस्कार हैं इंडिया के, फिर भी एक रुपया भी नहीं दिया जाता। इसलिए रुपया कोई बड़ी चीज़ नहीं होता है। इसमें प्रोत्साहन मतलब इसके अंतर्गत ये भारत के बड़े बड़े पुरस्कार हैं, फिर भी इसमें एक रुपया नहीं दिया जाता है। समझे कि नहीं समझे? आप कमेंट में बताना विश्व का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है, जरूर बताना दोस्तों। विश्व का सबसे बड़ा पुरस्कार जिसमें कितने डॉलर दिए जाते हैं, ओके। या फिर एक प्रश्न और बताना, एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है, ओके। आगे चलता हूं, इनको लिख लेना दोस्तों। 2022 वाले, 2023 वाले पद्मश्री पुरस्कारों की बात की है, भारत रत्न की बात की है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, ये भारत के बड़े बड़े पुरस्कार हैं। और यदि आपको खेल के क्षेत्र की बात कर लेना कि खेल के क्षेत्र का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार है। कौन सा पुरस्कार है? हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद हैं थे, जिनके नाम पर है। पहले उस पुरस्कार का नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, अब उसका नाम है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है, जो खेल का सबसे बड़ा पुरस्कार है, याद रख लेना। आगे बात करते हैं, महाराष्ट्र से व्यापार व उद्योग से संबंध रखने वाले श्री राकेश राधेश्याम झुंझुनूवाला को मरणोपरांत पद्मश्री 2023 दिया गया, जो किस जिले से संबंधित है? ये झुंझुनू जिले से संबंधित है। दोस्तों याद रखना, राकेश झुंझुनूवाला है, झुंझुनू जिले से, आप याद रह जाएगा। लेकिन ये उसमें शामिल नहीं होता है, उन तीन में शामिल नहीं होता है, क्योंकि ये राजस्थान के मूल निवासी थे, अब राजस्थान के नहीं है, ये महाराष्ट्र के निवासी हो चुके हैं। इसलिए याद रखना, इनका संबंध झुंझुनू से था, अब ये महाराष्ट्र के हो चुके हैं, तो इनको भी मरणोपरांत दिया गया, 2023 का पद्मश्री दिया गया, तो आप याद रख लेना। ओके, आगे चलता है। अगला प्रश्न, राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर द्वारा वर्ष 2023 में प्रदेश के कितने साहित्यकारों को अमृत सम्मान दिया गया? बहुत तकड़ा प्रश्न है, बहुत तकड़ा प्रश्न है दोस्तों। आठ व्यक्तियों को दिया गया। साहित्य अकादमी उदयपुर का अध्यक्ष कौन है? यदि आपको पूछ लेना, उदयपुर का अध्यक्ष दुल्लाराम सारण है। कौन है?
दुल्लाराम सारण इसका अध्यक्ष है और आठ व्यक्तियों को अमृत सम्मान दिया है। आठ व्यक्तियों के नाम पूछे तो बता देना, आठ व्यक्तियों में कौन कौन से नाम आएंगे आप बता देना। एक तो लक्ष्मी नारायण रंगा है, एक डॉक्टर कल्याण प्रसाद है, एक श्रीमती पुष्पा शरद देवड़ा है, एक सरल विशारद है और एक डॉक्टर सुलोचना रागे राघव है, एक शिव कुमार शर्मा है जो चूरू जिले से संबंधित है, याद रख लेना चूरू जिले के, एक ग्यारसी लाल सेन है, एक श्रीमती भारती भावासार है। इन आठ व्यक्तियों को अमृत सम्मान दिया है, साहित्य अकादमी उदयपुर के द्वारा दिया है। सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड की एग्जाम में पूछ सकता है कि आठ व्यक्तियों के नाम पूछ सकता है, इनको कौन सा पुरस्कार मिला है। यदि छोटी मोटी एग्जाम आए ना, एलडीसी एलडीसी एलडीसी, उसमें तो केवल इतना ही पूछ सकता है कि कितने व्यक्तियों को मिला, आठ व्यक्तियों को। लेकिन बड़ी एग्जाम में rpsc जो पूछती है ना, जैसे फर्स्ट ग्रेड का पिछला पेपर उठाना, सेकंड ग्रेड के पेपर उठाना, उनको किस प्रकार से वो पूछता है, निम्न में से कौन सा कथन सही है, सही गलत में इन व्यक्तियों का नाम पूछ सकता है कि कौन से व्यक्तियों को ये पुरस्कार मिला है। तो याद रखना आठ व्यक्तियों को ये पुरस्कार मिला है। याद रहेगी बात, आप साथ में इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान के किस अधिकारी को राष्ट्रपति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? बहुत तगड़ा प्रश्न है, ये भी सत्यनारायण जाट को सम्मानित किया गया कि राष्ट्रपति पुरस्कार 2023 किसे दिया गया, ये सत्यनारायण जाट को दिया गया। दोस्तों इसमें यहां पर एक प्रश्न और आपको पूछ ले कि यदि आपको यूं पूछ ले पुलिस मेडल 2023 किसे दिया गया, पुलिस मेडल 2023 किसे दिया गया, तो आप बता देना जगदेव यादव को दिया गया। लिखते जाना साथ साथ में, जगदेव यादव को पुलिस मेडल 2023 का खिताब भी दिया गया और ये राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया सत्यनारायण जाट को किया गया है। दोनों प्रश्न याद रखना, आने वाली एग्जाम में इसको पूछ सकता है, पूछ ले तो आप बता देना दोस्तों इसके बारे में। पुलिस मेडल जगदेव यादव को और राष्ट्रपति सम्मान 2023 किसे दिया गया, सत्यनारायण जाट को दिया गया है। आगे चलूं, आगे देखते हैं। हाल ही में इसरो ने ब्रिटेन के कितने सैटेलाइटों को एक साथ लॉन्च किए थे? ये 36 सैटेलाइट थे दोस्तों, याद रखना। इसरो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्था है बेंगलुरु, और बेंगलुरु पड़ता है कर्नाटक में पड़ता है, भारत की सिलिकॉन वैली कहा जाता है, कर्नाटक में है, जहां पर इसरो का मुख्यालय है। और इसरो ने ब्रिटेन के एक साथ 36 सैटेलाइटों को लॉन्च किया है।
इन सैटेलाइटों का कुल वजन अट्ठावन किलोग्राम है। इस मिशन को L V M three M three वेनवेव India to इसका नाम दिया था। याद रख लेना, सही से पूरी बात पूछेगा, इसरो वाली पूरी बात लाइन टू लाइन पूछेगा। इस मिशन का नाम क्या था, निम्न में से एक कथन को गलत कौन सा या सही कौन सा याद रखना। और इसरो ने इस मिशन के लिए रॉकेट कौन सा दिया था, G S L V M K third rocket का उपयोग किया था। कहां से लॉन्चिंग किया था, ये श्री हरिकोटा द्वीप से लॉन्च किया था। श्री हरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश में है, जहां पर सतीश धवन अंतरिक्ष अनुसंधान संस्था है और सतीश धवन अंतरिक्ष अनुसंधान संस्था से इन सैटेलाइटों को लॉन्च किया, इसरो ने लॉन्च किया है। इसमें रॉकेट का भी नाम पूछे तो बता देना, और मिशन का नाम पूछे तो बता देना, इसका वजन पूछे तो बता देना, कितने सैटेलाइट लॉन्च किए थे ये पूछे तो बता देना। छत्तीस सैटेलाइट हैं और श्री हरिकोटा द्वीप है आंध्र प्रदेश में, पुलिकट झील का लेंगून है, वहां से इन द्वीपों को लॉन्च किया था। याद रहेगी कि नहीं रहेगी बात आपको लिखते जाना, नोट करते जाना, काम आएंगे दोस्तों। एक दिन आपका प्रश्न सही होगा, उस दिन मेरे को आप याद करोगे कि उन्होंने बताया था, हमने याद किया था और परीक्षा में वैसा का वैसा मिल गया। समझे कि नहीं समझे? आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है, इसरो ने पहले human space flight mission Gaganyaan कब लॉन्च किया जाएगा? इसरो के बहुत तगड़ा प्रश्न है, सीधा सा पूछ ले कि गगनयान को कब लॉन्च किया जाएगा। यूं दोस्तों पहले तो ये 2023 में लॉन्च होने वाला था, उसके बाद कुछ दिक्कत आई, कोरोना वगैरह आ गया, तो उसके बाद इसरो ने कहा कि अब गगनयान को 2024 में लॉन्च किया जाएगा। सीधा सीधा प्रश्न पूछ लेगा। सीईटी में पूछा था कि प्रधानमंत्री ने लाल किले से भारत को कब तक विकसित भारत बनाने की घोषणा की थी। यदि आपने सीईटी बारहवीं लेवल का दिया होगा तो उसमें पूछा था प्रधानमंत्री ने लाल किले से दो तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाने की घोषणा की थी। ये प्रश्न पूछ लिया था। और यह भी आया था कि कब तक भारत को टीबी मुक्त बनाने की घोषणा की गई है, 2025 तक टीबी मुक्त रखने की घोषणा की गई थी। ऐसी विशेषता पूछ सकता है एग्जामिनर, उसको कोई दिक्कत नहीं आती है। और यह भी पूछ सकता है इसरो गगनयान को कब लॉन्च करेगा, 2024 में लॉन्च करेगा। और इस मिशन की तकड़ी विशेषता क्या है, इस मिशन में व्योम मित्र नामक एक महिला रोबोट भेजी जाएगी। यदि पूछ लेना कि इसमें उस महिला रोबोट का नाम क्या होगा, व्योम मित्र नामक महिला रोबोट भेजी जाएगी इस मिशन के अंतर्गत। याद रहेगी बात, आगे चर्चा करते हैं।
अगला प्रश्न, भारत विश्व के सबसे प्रदूषित देशों में कौन सा स्थान है? अभी रिपोर्ट आई थी, दो दिन पहले ही रिपोर्ट आई थी, और भारत को कौन सा स्थान मिला? आठवां स्थान मिला है। कौन सा स्थान मिला? आठवां स्थान मिला है। दुनिया का सबसे प्रदूषित देश है पाकिस्तान। कौन सा देश है? पाकिस्तान। उसके बाद बांग्लादेश, और इंडिया को कौन सा स्थान मिला? आठवां। और प्रदूषित शहरों की अब दिल्ली पहली राजधानी नहीं बनी है, और दिल्ली को याद रखना अब चौथा स्थान मिला है, और नई दिल्ली को नौवां स्थान मिला है। पहली बार दिल्ली को दो विभाजन किए, दिल्ली जो पुरानी दिल्ली है उसको तो चौथा स्थान मिला, और नई दिल्ली है उसको नौवां स्थान मिला है दोस्तों। और भारत का विश्व में आठवां स्थान है प्रदूषित देशों के अंतर्गत। याद रहेगी बात, सीधा का सीधा प्रश्न मिलेगा आने वाली एग्जाम में, देख लेना दोस्तों। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में एक देशों की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तकड़ा प्रश्न है, लिख लेना। भारत 125वें स्थान पर था एक देशों में वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में, और भारत से पाकिस्तान, बांग्लादेश ना ये भारत से आगे हैं। पाकिस्तान में आटे की मारामारी चल रही है, फिर भी वो लोग खुश हैं। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार पाकिस्तान को 108वां स्थान मिला था और भारत 125वां स्थान मिला। भारत के लोग आत्मनिर्भर रहे हैं, खुशी हैं, फिर भी यहाँ पर एक खेल चलता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी है ना, देश को अपमान करने का एक खेल चलता है वहां पर भी कि इंडिया को नीचा दिखाएं। तो ये रिपोर्ट ना, ये अपन पढ़ रहे हैं क्योंकि परीक्षा में आ जाएगी, लेकिन इस रिपोर्ट के आंकड़े सही नहीं होते हैं, क्योंकि ये इंडिया को कहीं ना कहीं गुमराह करने की, इंडिया पर कहीं ना कहीं दबाव बनाने की ये एक साजिश चल रही है, वर्ल्ड लेवल पर भी साजिश चलती है। समझे बात को? जैसे इंडिया भारत में खुद में ही है, जैसे अमृतपाल जैसे लोगों ने भारत को खालिस्तान बनाने की मांग कर रखी है, ऐसी ये गलत बातें हैं। और भी खूब सारे लोग हैं, एनआईए छापा मारती रहती है, ये लोग पी पी एफ I पर भी छापा मारती रहती है, खूब सारी विशेषता। लेकिन ये वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 है ना, इसमें भारत को 125वां स्थान मिला है। यदि प्रथम स्थान की यदि बात कर लेना कि प्रथम स्थान पर कौन था, फिनलैंड है, फिनलैंड जिसको हजार जिलों की भूमि कहा जाता है। और दूसरे स्थान पर यदि बात करें ना तो डेनमार्क है। कौन सा मार्क है? डेनमार्क है। और इंडिया को 125वां स्थान मिला है। इस प्रकार की बातें हैं दोस्तों, आज के लिए काफी इतना ही है और आगे की क्लास कंटिन्यू रखेंगे, अगला वीडियो दूसरी क्लास में मिलेंगे। अब यहाँ तक पढ़ना दोस्तों, ध्यान से इसको दोबारा देख लिखते जाना, लिखने से आपको ज्यादा याद हो। ओके।